दोस्तों, अगर आपकी नसों के अंदर ब्लॉकेज है या अगर आपकी नसें कमज़ोर हो गई हैं या अगर आपका ब्लड प्रेशर बढ़ा रहता है या अगर आपकी नसों के अंदर सख्ती आ गई है तो इसकी वजह से आपके अंदर हार्ट डिजीज़ होने का ख़तरा दूसरे लोगों की तुलना में चार गुना से भी ज़्यादा बढ़ जाता है। और इसीलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि अगर इस तरह की प्रॉब्लम्स आपके अंदर हैं तो इनको ठीक करने के लिए आप जो भी कर सकते हैं वो करें और जितना जल्दी कर सकते हैं उतना जल्दी करें। दोस्तों, इस तरह की सभी प्रॉब्लम्स को ठीक करने के लिए अक्सर हम लोग garlic का इस्तेमाल करते हैं। garlic एक बहुत ही बढ़िया होम रेमेडी है जो कि आपकी बॉडी के अंदर से कोलेस्ट्रॉल को भी कम करता है, आपके ब्लड प्रेशर को भी घटाता है और भी बहुत सारे फ़ायदे आपको garlic के इस्तेमाल से मिलते हैं। लेकिन garlic को कच्चा खाना पड़ता है तभी इसके सारे बेनिफिट्स आपको मिलते हैं। और कच्चा खाते समय एक प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ती है और वो है इसका टेस्ट, क्योंकि इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा तेज़ होता है और आपको खाने के बाद मुंह में भी जलन होती है और कई बार एसिडिटी भी आपको इसकी वजह से होने लगती है और इसी वजह से बहुत सारे लोग garlic को इस्तेमाल नहीं कर पाते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा garlic को इस्तेमाल करने का जिसकी मदद से आपको एक नहीं दो दो फ़ायदे होंगे। पहला फ़ायदा आपको ये होगा कि garlic को जब आप इस्तेमाल करेंगे तो इसका टेस्ट आपको बुरा नहीं लगेगा, इसकी स्मेल आपको नहीं आएगी और एसिडिटी वगैरह आपको नहीं होगी। और दूसरा बड़ा फ़ायदा इससे आपको ये होगा कि जो बेनिफिट्स आपको garlic से मिलते हैं वो कच्चा खाने की तुलना में कई गुना ज़्यादा मिलेंगे। तो आप कह सकते हैं कि एक तीर से आप दो निशाने लगाएंगे एक साथ। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं garlic को इस्तेमाल करने के इस नए तरीके के बारे में। मेरा नाम डॉक्टर सलीम है दोस्तों और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Healthy Hamesha। दोस्तों, garlic को खाने के इस नए तरीके को जानने से पहले हमारे लिए ये समझना ज़रूरी है कि garlic यानी लहसुन को खाने से हमें क्या-क्या बेनिफिट्स मिलते हैं। garlic के बारे में आप सभी लोग जानते हैं दोस्तों कि ये आपके ब्लड प्रेशर को भी कम करता है, आपकी बॉडी के अंदर से एलडीएल यानी bad cholesterol को कम करता है और एचडीएल यानी गुड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ा देता है। इसके साथ साथ आपके ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल में रखता है, उसको बढ़ने नहीं देता है, आपके ट्राइग्लिसराइड्स लेवल को भी कम करता है, आपकी नसों को नरम, मुलायम और लचीला बनाता है, उनको सख्त होने से रोकता है और इसके साथ साथ खून को पतला भी करता है, जिसकी वजह से खून के अंदर थक्का जमने के जो चांसेस होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाते हैं। इसके अलावा दोस्तों, garlic अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो आपकी इम्यूनिटी को भी ये एनहांस करता है, आपके इम्यून फंक्शन को बढ़ा के आपको बीमार पड़ने से बचाता है। garlic के अंदर एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं, जिसकी वजह से जोड़ों के दर्द में और अर्थराइटिस में भी इससे काफ़ी ज़्यादा आपको फ़ायदा मिलता है। ये आपके लीवर को भी प्रोटेक्ट करने का काम करता है और फैटी लीवर अगर आपको है तो उसको भी ठीक कर देता है। तो ओवरऑल आप कह सकते हैं कि garlic एक बहुत ही बढ़िया चीज़ है जो कि न सिर्फ आपकी नसों के अंदर ब्लॉकेज को रोकता है, न सिर्फ आपकी हार्ट हेल्थ को इम्प्रूव करता है, बल्कि इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे बेनिफिट्स हैं जो कि garlic को खाने से आपको मिलते हैं, तो इसी वजह से आपको garlic को रेगुलरली ज़रूर खाना चाहिए। garlic के इन सभी बेनिफिट्स को हासिल करने के लिए अक्सर हम लोग सुबह खाली पेट दो से तीन कलियां garlic की कच्ची खाना शुरू कर देते हैं। लेकिन कच्ची खाने से एक प्रॉब्लम होती है कि इसका टेस्ट हमें बहुत ज़्यादा तेज़ लगता है। बहुत सारे लोग जब इसे खाते हैं तो उल्टी आ जाती है, कुछ लोगों को एसिडिटी होने लगती है और कुछ लोगों को इसका टेस्ट बिल्कुल पसंद नहीं आता है या मुंह में जलन हो जाती है या बाद में डकारें आनी शुरू हो जाती हैं। और इसी वजह से मोस्टली लोग जो इसको स्टार्ट करते हैं वो बहुत जल्दी क्विट कर देते हैं। तो अगर इस तरह की प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हैं लेकिन आप garlic को खाना चाहते हैं तो आपको garlic को फर्मेंट करके खाना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, fermented garlic जो होता है ये एक बहुत ही बढ़िया चीज़ है। इससे आपको जो garlic का टेस्ट बुरा लगता है वो टेस्ट भी बुरा नहीं लगेगा और garlic की जो इफ़िकेसी है, जो इसके बेनिफिट्स आपको मिलते हैं वो भी कई गुना बढ़ जाएंगे। fermented garlic के अंदर क्या होता है कि आपका जो टेस्ट होता है वो थोड़ा स्वीट हो जाता है, उतना तेज़ नहीं रहता है, इसकी स्मेल भी कम हो जाती है और इसका जो टेक्सचर है वो एक जेली की तरह नरम नरम सा हो जाता है। और इसके साथ साथ इसके अंदर जो अल्कोलाइड्स मौजूद होते हैं जो कि इसको सारे मेडिसिनल बेनिफिट्स देते हैं वो भी कई गुना बढ़ जाते हैं और इसके साथ साथ बहुत ज़्यादा बायो एक्टिव हो जाते हैं। बायो एक्टिव होने का मतलब है कि वो आपके शरीर में जाके बहुत जल्दी एब्जॉर्ब भी होते हैं और बहुत ज़्यादा तेज़ी से काम करके बहुत ज़्यादा बढ़िया इफ़ेक्ट्स आपको देते हैं। अगर हम कंपेयर करें कच्चे garlic से तो fermented garlic आपको करीब तीन से चार गुना तक ज़्यादा बढ़िया रिजल्ट्स देता है। fermented garlic को बनाना भी बहुत ज़्यादा आसान है, लेकिन सिर्फ एक ड्रॉबैक है इस पूरे प्रोसेस का और वो है टाइम, क्योंकि garlic को फर्मेंट करने में टाइम काफ़ी ज़्यादा लगता है। पूरी तरह फर्मेंट होने में garlic को करीब 30 से 45 दिन का टाइम लगता है, यानी जब आप इसको तैयार करके रखेंगे तो 30 से 45 दिन के बाद ही आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए अब जान लेते हैं कि किस तरह से आपको fermented garlic तैयार करना है। दोस्तों, fermented garlic तैयार करने के लिए आपको 15 से 16 garlic के पीसेस ले लेने हैं। पीसेस से मतलब पूरा साबुत garlic आपको ले लेने हैं, 15 से 16, और इनको छील के उनके कलियों को अलग कर लेना है और साफ़ कर लेना है अच्छी तरह से। इनकी कलियों के ऊपर जो स्किन होती है उसको अच्छी तरह आप उतार लीजिए। जब ये सारी कलियां अच्छी तरह से साफ़ हो जाएं तो आप एक कांच का जार लीजिए बड़ा, और उस कांच के जार के अंदर ये सारी कलियां आप एक जगह डाल दीजिए। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको एक लीटर पानी लेना है और इस एक लीटर पानी के अंदर आपको चार टेबल स्पून नमक डाल के उसको घोल लेना है, यानी सलाइन वाटर आपको बना लेना है। और इस सलाइन वाटर को फिर आपको इस जार के अंदर डालना है जिसमें आपने वो लहसुन की कलियां रखी हुई हैं। इतना पानी आपको इसमें डालना है जितना कि garlic को पूरी तरह से ढक ना दे, यानी garlic से करीब आधा से एक इंच ऊपर तक ये पानी रहना चाहिए, garlic पूरा इसमें डूबा रहना चाहिए। इसके बाद आपको क्या करना है, एक टीस्पून आपको लेना है एप्पल साइडर विनेगर और वो भी इसके अंदर डाल देना है। और ये एप्पल साइडर विनेगर डालने के बाद इस garlic के जो मर्तबान है, आपका जो जार है, उसका ढक्कन आप अच्छी तरह से लगा दीजिए और उसको स्टोर कर दीजिए किसी नॉर्मल रूम टेम्परेचर वाली जगह पर, ऐसी जगह पर जहाँ पर डायरेक्ट सनलाइट वगैरह या बहुत ज़्यादा गर्मी ना हो।
इसके बाद आपको 30 से 45 दिन तक वेट करना है इसके फर्मेंट होने का। जब garlic इसमें फर्मेंट होना शुरू होता है तो उसमें से बहुत सारी गैसेज रिलीज़ होती हैं जो कि आपको बबल्स की शक्ल में इसमें दिखाई देनी शुरू हो जाएंगी। ये गैसेज आपके इस जार के अंदर जमा होती रहेंगी और एक प्रेशर क्रिएट कर देंगी और इसी वजह से हर दो तीन दिन के अंदर आपको इसके जार के ढक्कन को हल्का सा लूज़ करना चाहिए ताकि ये गैसेज जो हैं आपकी वो बाहर थोड़े थोड़े दिन में निकलती रहें। garlic जब फर्मेंट होता है तो इसका कलर कुछ चेंज हो जाता है, डार्क ब्राउन टाइप का इसका कलर हो जाता है या कई बार पर्पल कलर इसका बन जाता है। अगर इस तरह का कलर आपको दिखता है तो इससे आपको कंफ्यूज नहीं होना है, आपको ये नहीं सोचना है कि ये garlic आपका ख़राब हो गया, ये कम्प्लीटली नॉर्मल प्रोसेस है और ऐसा कलर चेंज होना भी एक कम्प्लीटली नॉर्मल प्रोसेस है। आप इस garlic को आराम से खा सकते हैं। रोज़ाना सुबह खाली पेट आपको दो से तीन कलियां इस fermented garlic की सुबह सुबह खाली पेट इस्तेमाल करनी है। इससे आपको टेस्ट भी बुरा नहीं लगेगा, आपको ज़्यादा डकारें भी नहीं आएंगी और आपको इफिकेसी भी कई गुना ज़्यादा मिलेगी। दोस्तों, जितना पुराना fermented garlic होता है उतना ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव वो हो जाता है। तो इसी वजह से 30 से 45 दिन बाद ही आप इसको इस्तेमाल करें, बल्कि इससे और ज़्यादा अगर आप वेट कर सकते हैं 60 दिन या 90 दिन तक भी, तो उससे आपको और भी ज़्यादा बढ़िया इफ़ेक्ट्स मिलेंगे और और भी ज़्यादा बढ़िया इसका टेस्ट आपको लगेगा। fermented garlic आपकी नसों को लचीला बनाएगा, आपकी नसों के अंदर जमा प्लैकिंग को ख़त्म करेगा, आपकी ब्लॉकेज को कम करने का काम करेगा, आपके खून को पतला करेगा और आपके ब्लड प्रेशर को भी कम करेगा। दोस्तों, fermented garlic एक पूरी तरह से सेफ़ और नेचुरल चीज़ है, लेकिन स्टिल अगर आप कोई ऐसी दवाइयाँ लेते हैं जो कि आपके खून को पतला करती हैं तो ऐसे केस में आपको fermented garlic लेने से पहले अपने डॉक्टर से एक बार कंसल्ट करके पूछ लेना चाहिए कि आप इसको ले सकते हैं या नहीं ले सकते हैं, क्योंकि fermented garlic भी आपके खून को पतला करने का काम करता है। तो अगर आप ऑलरेडी कोई इस तरह की दवाइयाँ ले रहे हैं तो उसकी वजह से अगर आप garlic भी लेते हैं तो आपके अंदर ब्लीडिंग होने का जो ख़तरा है वो बढ़ सकता है और आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। इसके साथ साथ कुछ लोगों के अंदर fermented garlic खाने से एलर्जी भी हो सकती है। वैसे इस तरह के केसेस बहुत कम होते हैं, ना के बराबर हैं, बट स्टिल अगर आप पहली बार garlic को इस्तेमाल कर रहे हैं, fermented garlic को ले रहे हैं, तो ऐसे केस में आपको शुरुआत में एक कली से शुरू करना चाहिए और देखना चाहिए कि आपकी बॉडी कैसे इससे रिस्पॉन्ड करती है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, सब कुछ ठीक रहता है, तो आप धीरे धीरे इसकी दो कलियां, तीन कलियां या मैक्सिमम चार कलियों तक रोज़ाना ले सकते हैं। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इस वीडियो से आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए। चैनल पर अगर नए हैं और पहली बार वीडियो देखी है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस करिए ताकि सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए, इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा लेता हूं इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा इसी चैनल पर एक नई बहुत ही बढ़िया सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.